हेलो गाइज, मैं प्रकाश बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने channel target with AJAY SIR में। दोस्तों, मैं इस वीडियो में ANM के न्यू सिलेबस पे डिस्कशन करने वाला हूं और ANM के कंप्लीट सिलेबस को इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। बिना देरी किए हुए चलेंगे वीडियो की तरफ। इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल पे पहली बार विजिट किया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। अगर आप इसका कंप्लीट सिलेबस पीडीएफ में चाहते हैं तो आप हमारे telegram channel target with AJAY SIR को जाके वहाँ पे ज्वाइन कर लें, आपको वहाँ पे इसका पीडीएफ मिल जाएगा। ठीक है, तो इस वीडियो में सिलेबस के अलावा हम लोग नेगेटिव मार्किंग को भी देखेंगे और मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क क्या होगा और भी बहुत सारी चीज़ों को डिस्कस करेंगे। तो चलते हैं आगे बढ़ते देखते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले बात कर लेते हैं सिलेबस की। ठीक है, और देख लीजिए एक्सपेक्टेड एग्जाम पैटर्न क्या होगा। तो एग्जाम पैटर्न की बात करें तो पहला पॉइंट हमारा जो वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, there will be written exam of 60 minute. जो एग्जाम होगा 60 मिनट का होगा और इसमें 50 क्वेश्चन होंगे। ठीक है, 50 क्वेश्चन होंगे। थर्ड हमारा पॉइंट है, there will be no negative marking in the exam, मतलब इस एग्जाम में कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं रखी गई है और एक क्वेश्चन एक मार्क का होगा। ठीक है, यानी 50 क्वेश्चन होंगे 50 नंबर के और total 60 minute. Written exam will be bilingual, मतलब ये दो भाषाओं में, हिंदी और इंग्लिश दो भाषाओं में आयोजित किया जाएगा। ठीक है, minimum qualifying mark for the written test shall be as follow. देख लेते हैं इसमें मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क जो रखा गया है, अगर जनरल की बात करें अनरिजर्व कैटेगरी तो 33% रखा गया है, 33% जनरल के लिए, ओबीसी के लिए 30% और एससी और एसटी के लिए 24% क्वालिफाइंग मार्क रखा गया है। ये क्वालिफाइंग मार्क है, इसके बाद से मेरिट बनेगी अगर संख्या अधिक होती है तो। ठीक है, आगे देख लेते हैं सिलेबस में क्या क्या है। कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग में आप लोग देखेंगे इसके अंतर्गत क्या क्या सिलेबस आएंगे, concept of health, community health practices, health problems and policies, ये सारे हैं। और दूसरा हमारा है हेल्थ प्रमोशन, इसमें देखेंगे न्यूट्रिशन, एसेंशियल न्यूट्रिशंस, और इसमें काफ़ी सारे हैं, human body and hygienic, the human body, ये हमारे सिलेबस हैं। आगे देख लेते हैं प्राइमरी हेल्थ केयर। ठीक है, प्राइमरी हेल्थ केयर, केयर के अंतर्गत कौन-कौन सी चीज़ें रखी गई, ये चीज़ें आप इसमें देखेंगे। ठीक है, आप पीडीएफ इसका प्राप्त कर सकते हैं telegram channel से। आगे है चाइल्ड हेल्थ नर्सिंग, इसमें growth and development, nutrition of infants and children, children's rights, care of the sick child, care of school children, school health, care of adolescents, care of adolescent girl. ठीक है, मिडवाइफरी में ह्यूमन देखें reproduct, reproductive system, female pelvis and fetal skull, ये सब आप चीज़ें आप इसमें देखेंगे। ठीक है, आगे है हेल्थ सेंटर मैनेजमेंट, इसमें क्या क्या देखेंगे आप लोग, ये सब पढ़ सकते हैं और इसका पीडीएफ भी आप हमारे telegram channel से प्राप्त कर सकते हैं। तो हमारा ये सिलेबस एक बार फिर से मैं दिखा दे रहा हूँ आपको। ठीक है, सिलेबस ये है आपका जो पूछा जाएगा।
ANM में, ठीक है। 50 क्वेश्चन होंगे और 50 नंबर के होंगे, 60 मिनट का टाइम होगा और ये हमारे क्वालिफाइंग मार्क है। तो ये सब चीज़ें हैं जो हमारी बहनें काफ़ी ज़्यादा कमेंट कर रही थी कि सर प्लीज़ एक वीडियो बना दो सिलेबस से संबंधित, तो सिलेबस से संबंधित मैंने वीडियो बना दिया है। अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ अपने दोस्तों में अधिक से अधिक इसे शेयर करेंगे, ठीक है। कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं होगी, मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क भी बहुत कम है, ठीक है। आप आसानी से क्वालिफाई कर सकते हैं, लेकिन आपको क्वालिफाई नहीं करना है, सिलेक्शन लेना है तो थोड़ा सा मेहनत आपको करना पड़ेगा। तो मिलते हैं फिर नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। अपना अपना ख्याल रखें। Thank you for watching, thank you so much, ठीक है। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।